Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज हम बनाने वाले हैं घर पे एकदम ढाबे के जैसे matar paneer की रेसिपी। तो हम अपनी रेसिपी आज स्टार्ट करते हैं। matar paneer बनाने के लिए मैंने लिया 300 ग्राम paneer, इसको मैंने क्यूब्स में कट कर लिया है सारे। उसके बाद मैंने लिया है फ्रोज़न मटर, आपके पास फ्रेश पीस हो तो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद मैंने लिया है यहाँ पे 4 टमाटो का टमाटो प्यूरी, ये मैंने खुद ही घर में पेस्ट बनाया है। और उसके बाद 3 मीडियम साइज़ का अनियन पेस्ट। उसके अलावा मैंने लिया है जिंजर गार्लिक पेस्ट, ये मैंने हल्की तीखी ग्रीन मिर्च चिलीज़ ली हैं, उसको मैंने ऐसे स्लिट करके डाल दिया टेस्ट के लिए। ये तीखी वाली हरी मिर्च ये मैंने 3 ली हैं। उसके अलावा कोरिएंडर और ये हमारा है कसूरी मेथी। हम अपनी रेसिपी अब स्टार्ट करेंगे।
matar paneer बनाने के लिए मैंने लिया कढ़ाई, उसमें मैंने जो तेल है उसे गर्म करने के लिए चढ़ा दिया है। मेरा तेल गर्म हो गया है। अब इसके अंदर हमने जो paneer के क्यूब्स काटे थे उसको डालेंगे। हम सारा paneer इसमें एक बारी में डाल देंगे कढ़ाई में और इसको शैलो फ्राई करना है। हमने ज़्यादा टच नहीं करना है इसको। जब भी थोड़ा सा कलर चेंज करने लग जाए तब हमने फिर इसको निकाल लेना है प्लेट में। ये देखिए कितना अच्छा paneer हो गया है हमारा। अब उसी कढ़ाई में जो तेल है उसमें से जो हमारा जो जला हुआ है इसको निकाल देंगे और क्लीन ऑयल के अंदर हम अपने खड़े मसाले डालेंगे, जिसमें मैंने डाला 4 इलायची, हरी इलायची, लौंग, काली मिर्च और तेज़पत्ता। इसको हम अच्छे से फ्राई करेंगे, मतलब जलाना नहीं हमने मसाले को। और मैंने थोड़ा सा इसमें जीरा भी ऐड करा है, आप चाहे तो शाही जीरा भी यूज़ कर सकते हैं। और अच्छे से मसाले को करेंगे और उस टाइम पे गैस थोड़ी स्लो रखेंगे। इसके बाद मैं डालूंगी इसमें प्याज का पेस्ट और इसको हम अच्छे से भूनेंगे। प्याज जब अच्छे से हमारी भून जाएगी, थोड़ा सा ब्राउन कलर की हो जाएगी, तब हम उसमें बाकी चीज़ें ऐड करेंगे। पहले आप देखिए कितने अच्छे से इसमें ऑयल छोड़ दिया है प्याज ने। अब हम इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे और उसको भी अच्छे से हम भूनेंगे जब तक इसका कच्चापन निकल नहीं जाता। ये देखिए ऑयल कितना अच्छे से छूट रहा है प्याज में से। अभी हमारा मसाला भुन चुका है अच्छे से, बिल्कुल बढ़िया तरीके से भुन चुका है। अब हम इसके अंदर टमाटो का पेस्ट जो हमने प्योरे बनाया था उसको ऐड करेंगे और फिर हम मसाला दोबारा से इसको अच्छे से भूनेंगे जब तक ये भी पक के और भून के ऑयल नहीं रिलीज़ कर देता। इसके अंदर हम अपना जो बाकी के इंग्रेडिएंट्स है वो ऐड करेंगे। मैंने इसमें डाला है नमक। टमाटर डालने के बाद हम नमक डाल देते हैं ताकि जल्दी टमाटर कुक हो जाए। इसमें मैंने डाला है किचन किंग मसाला, आप कोई सा भी किचन किंग मसाला यूज़ कर सकते हैं। थोड़ा ज़ीरा पाउडर और लाल मिर्च पाउडर, और इसके अंदर मैं धनिया पाउडर भी ऐड करूँगी। और धनिया पाउडर हम थोड़ा सा अच्छी क्वांटिटी में डालते हैं, इससे क्या थिकनेस आती है ग्रेवी में। ये मसाला डाल के हम इसको अच्छे से भूनेंगे टमाटर और प्याज के पेस्ट के साथ। जब तक भूनेंगे जब तक इसका ऑयल ऊपर नहीं आ जाता।
कलर देखिए कितना अच्छा आ गया इसका, ग्रेवी का। हम इसको ढक के थोड़ी देर पकाएंगे। ये देखिए मसाला कितने अच्छे से भुन चुका है हमारा, और ऑयल देखिए आप देख रहे होंगे साइड में रिलीज़ हो रहा है, इसका मतलब हमारा मसाला भुन गया है। अब इसमें स्लिट करी हुई हरी मिर्च डालूंगी। ये इस वाली हरी मिर्च से बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। और फिर मैं इसके अंदर अपने मटर जो है वो डालूंगी। मटर हम पहले इसलिए डाल देते हैं क्योंकि मटर को थोड़ा कुक करना पड़ता है और paneer तो हमारा ऑलरेडी फ्राइंग के टाइम पर कुक हो चुका है, तो इसलिए मटर डाल के मैं इसको थोड़ी देर पकाऊंगी जब तक मटर अच्छे से पक नहीं जाती। इसमें मैं थोड़ा सा पानी ऐड करूँगी मटर को अच्छे से पकाने के लिए। अब हम इस मसाले को अच्छे से मटर के साथ पकने के लिए थोड़ी देर के लिए छोड़ देंगे। 3 से 4 मिनट के मैं इसको पकाऊंगी। ये देखिए कितने अच्छे से मसाला हमारा पक चुका है और थोड़ा थोड़ा ऑयल भी इसमें रिलीज़ हो रहा है और हमारी मटर जो है वो भी अच्छे से कुक हो गई है इसके अंदर। अब मैं इसमें जो हमारे paneer थे वो ऐड करूँगी मसाले में। इसमें मैंने हरी मिर्च ऐड करी है जो मेरी नॉन स्पाइसी वाली थी, उससे फ्लेवर अच्छा आएगा। और इन सब मसाले को हम मिक्स करेंगे। और लास्ट में थोड़ी सी कसूरी मेथी, ये मैंने हल्की सी रोस्ट करके रखी है, उसके अंदर कसूरी मेथी हम डालेंगे, उससे बहुत अच्छी खुशबू आती है। और हमारा जो matar paneer है उसकी एकदम ग्रेवी रेडी हो गई है। इसमें हम थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे, हमें ज़्यादा पतली नहीं बनानी है ग्रेवी, थोड़ा लिपटी लिपटी बनानी है, इसलिए हमने यहाँ थोड़ा ही पानी ऐड करा है। अभी हमारी जो है अच्छे से रेडी हो गई है। इसको हम सिर्फ 2 से 3 मिनट के लिए लिड लगा के थोड़ी देर पकाएंगे। हम चेक करते हैं इसको। ये देखिए कितनी अच्छी हमारी matar paneer की ग्रेवी जो है घर पे ही रेडी हो गई है। हमें बाहर से खर्चा करके ख़रीदने की ज़रूरत नहीं है। इसमें हम थोड़ी सी क्रीम ऐड करेंगे। अब मेरे पास फ्रेश क्रीम है, आप चाहे तो दूध की मलाई भी ऐड कर सकते हैं। और हमने अब डाला इसमें चॉप किया हुआ अपना कोरिएंडर। ये हमारी जो ग्रेवी है एकदम बढ़िया सी तैयार हो गई है। इसको हम सर्व करने के लिए एकदम रेडी कर दिया है। अब इसमें मैं लास्ट में थोड़ा सा गरम मसाला पाउडर डालूंगी। गरम मसाला पाउडर हम लास्ट में इसलिए डालते हैं क्योंकि वो अच्छा से भुना हुआ मसाला होता है और वो अलग से ही फ्लेवर देता है ग्रेवी को। ये देखिए हमारे matar paneer की जो ग्रेवी है एकदम रेडी हो गई है। इसको आप रोटी के साथ खाइए या ज़ीरा राइस के साथ खाइए, बहुत ही अच्छा लगता है और बहुत आसानी से घर में बन जाती है। Thank you for watching this video. Please subscribe the like button. Thank you.